नमस्कार दोस्तों, welcome to swingtrade. इस वीडियो में हम बात करेंगे वेंकी venkys india कंपनी के बारे में। तो इस स्टॉक में जिस हिसाब से करेक्शन चल रहा है, ये स्टॉक में हमें अभी बाइंग अपॉर्चुनिटी की तरह लेना चाहिए या तो फिर ये स्टॉक में से एग्जिस्ट ले लेना चाहिए, इसके बारे में भी बात करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको जरूर मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल पर नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रख लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकता है फ्रेंड्स। ठीक, चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। फ्रेंड्स, अगर हम बात करेंगे venkys india के बारे में, ये एक स्मॉल कैप कंपनी है जो कि 3059 करोड़ का मार्केट कैप है। इसका पी के बारे में अगर बात करेंगे, 16 का पी पे स्टॉक अभी ट्रेडिंग हो रहा है। अगर आरओसी के बारे में बात करेंगे, एक बेहतरीन आरओसी है जो कि 32% का आरओसी है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड। उसके बाद में अगर हम डेट के बारे में बात करेंगे, लो डेट कंपनी है, कंपनी के ऊपर 0.17 का डेट है। अगर स्टॉक में हम लाइफ टाइम हाई की बात करेंगे 4725 है और स्टॉक अभी ट्रेडिंग हो रहा है 2171 पे स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है। तो इस हिसाब से अगर हम देखेंगे ये स्टॉक का जो बुक वैल्यू है अभी 828 है। इस हिसाब से अगर हम क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे क्वार्टरली रिजल्ट अगर हम जाके देखते हैं, यहाँ पे 2019 को यहाँ पे 830 करोड़ का था, उसके हिसाब से ग्रेजुअली ग्रोइंग होते गया। उसके बाद में अभी 1098 करोड़ का यहाँ पे सेल्स देखने को मिल रहा है जो कि बहुत बढ़िया है। लेकिन स्टॉक गिर क्यों रहा है उसका रीजन भी तो हम देखेंगे। फ्रेंड्स, अगर इस हिसाब से बात करेंगे, यहाँ पे 30 करोड़ नेट प्रॉफिट से लेके यहाँ पे बीच में जब कोविड हुआ था, कोविड के टाइम पे यहाँ पे यहाँ पे जब कोविड हुआ था तो यहाँ पे कोविड का भी इम्पैक्ट जरूर नजर आया, जो कि यहाँ पे 97 करोड़ का नेगेटिव रिटर्न देखने को मिला। उसके बाद में बर्ड फ्लू भी इसमें था। यहाँ पे अगर हम यहाँ पे बात करेंगे, यहाँ पे 22 करोड़ का यहाँ पे नेट प्रॉफिट देखने को मिला है, जो कि यहाँ पे 78 करोड़ का है। यहाँ पे नेट प्रॉफिट में थोड़ा सा डिक्लाइन जरूर नजर आया है, जो कि यहाँ पे 22 करोड़ का यहाँ पे नेट प्रॉफिट है। इसी हिसाब से अगर हम लास्ट चार क्वार्टर का अगर हम बात करेंगे नेट प्रॉफिट के बारे में, यहाँ पे 185 करोड़ का नेट प्रॉफिट देखने को मिला है। अगर लास्ट चार क्वार्टर का अगर हम सेल्स के बारे में बात करेंगे, 4112 करोड़ का यहाँ पे सेल्स देखने को मिल रहा है। अगर इसी हिसाब से यहाँ पे कंपनी का जो ग्रोइंग है सेल्स में बहुत बेहतरीन ग्रोइंग देखने को मिल रहा है। अगर कंपनी के बारे में हम बात करेंगे, यहाँ पे नेट प्रॉफिट तो बहुत बढ़िया से भी ग्रोइंग हो रहा है। यहाँ पे कोविड में थोड़ा बहुत इम्पैक्ट जरूर नजर आ रहा है। यहाँ पे अगर बैलेंस शीट जाके देखते हैं, यहाँ पे बैलेंस शीट में यहाँ पे रिजर्व जो है कंटिन्यूसली रिजर्व ग्रोइंग होते जा रहा है। 197 करोड़ से लेके अभी 1192 करोड़ का यहाँ पे रिजर्व हो चुका है। तो यहाँ पे कंपनी का शेयर कैपिटल कितना है, ओनली 14 करोड़ कंपनी का शेयर कैपिटल है। तो इस हिसाब से अगर हम बात करेंगे यहाँ पे बोरोइंग में, बोरोइंग यहाँ पे 310 करोड़ का बोरोइंग था, उसके बाद में यहाँ पे 186 करोड़ का बोरोइंग, अभी 200 करोड़ का बोरोइंग। बोरोइंग इतना ज़्यादा कंपनी में देखने को नहीं मिल रहा है।
इसी हिसाब से अगर प्रमोटर होल्डिंग के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे 56 परसेंटेज का प्रमोटर के पास में होल्डिंग है जो कि कांस्टेंट है। लास्ट ट्वेल्व क्वार्टर से अगर हम देखते हैं, यहाँ पे 56 परसेंटेज का यहाँ पे प्रमोटर के पास में होल्डिंग देखने को मिल रहा है। अगर एफआई के बारे में बात करेंगे 0.74 परसेंटेज का एफआई के पास में होल्डिंग है, मतलब होल्डिंग है। उसके बाद में अगर डीआई के पास में हम देखेंगे, यहाँ पे 0.14 परसेंटेज का डीआई के पास में होल्डिंग है। अगर पब्लिक के पास में देखेंगे, यहाँ पे 43 परसेंटेज का पब्लिक के पास में होल्डिंग देखने को मिल रहा है। तो इस हिसाब से अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे स्टॉक जिस हिसाब से यहाँ पे यहाँ पे अगर आप देखेंगे, एक पुराना अगर ट्रैक रिकॉर्ड हम चेक करेंगे स्टॉक में, जब यहाँ पे बर्ड फ्लू आया था उसके बाद में तो यहाँ पे 2018 को जैसे स्मॉल कैप वगैरह में गिरावट हुआ, उसके बाद में उसके साथ में गिरावट हुआ, उसके साथ में बर्ड फ्लू भी आ गया, उसके साथ में अगर आप देखेंगे यहाँ पे कोविड भी आ गया। कोविड में जब सिचुएशन यहाँ पे नेगेटिव गया, इंपैक्ट गया मार्केट में, तो स्टॉक का प्राइस यहाँ पे सत्रह सौ छियानवे से लेके यहाँ पे कहाँ तक आ चुका था एक बार जरूर देखिए। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे स्टॉक बिल्कुल यहाँ पे sixty six, sixty seven percentage नीचे आ चुका था कोविड के टाइम पे। अगर हम यहाँ से टॉप से लेके अभी तक का कैलकुलेशन करेंगे ये स्टॉक में कोविड तक का कितना परसेंटेज का गिरावट देखने को मिला था, यहाँ से लेके अगर यहाँ तक का हम देखते हैं कैलकुलेशन में, यहाँ पे 87 परसेंटेज का करेक्शन देखने को मिला था। उसके बाद में जैसे सही हुआ, जैसे उसके बाद में कोविड वगैरह का सिचुएशन पता चला कि ये कोविड ऐसे हुआ है तो कोविड के कारण से है, तो उसके बाद में फिर यहाँ पे बहुत बढ़िया सा तेजी देखने को मिला। ठीक है, ये बर्ड फ्लू के कारण से नहीं हुआ था, तो यहाँ पे जब शुरुआत में कोविड हुआ था उस टाइम पे बर्ड फ्लू सोच के, मतलब ये जो कोविड हुआ है यहाँ पे इससे हुआ है बोल के पता चल के ऐसे ही वहाँ पे स्टॉक में इम्पैक्ट जरूर देखने को मिला था। उसके बाद में जब पता चला कोविड हुआ है चाइना से, तो उसके बाद में यहाँ पे तुरंत एक रिकवरी भी आया। जैसे रिकवरी आया ये स्टॉक वहाँ से एक बहुत बढ़िया सा तेजी देखने को मिला। देखिए वहाँ से बॉटम से लेके ये स्टॉक में एक बहुत बड़ा तेजी देखने को मिला था। बॉटम से लेके अगर हम देखेंगे यहाँ तक का एक 500-600 परसेंटेज का तेजी देखने को मिला था। ठीक है, उसके बाद में अगर हम देखेंगे अभी ये स्टॉक में एक भारी करेक्शन देख चुक-, देखने को मिला है। यहाँ से लेके तो कहाँ कितना परसेंटेज का गिरावट देखने को मिला है, जो कि 47 परसेंटेज का गिरावट देखने को मिला है। और कंपनी का काम क्या है उस चीज़ के बारे में बात करेंगे। कंपनी का प्रोडक्ट क्या है, यहाँ पे अगर हम जाके देखते हैं कंपनी का प्रोडक्ट क्या है, यहाँ पे देखिए कंपनी का अगर हम प्रोडक्ट के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे कंपनी का जो प्रोडक्ट है, यहाँ पे तो company has breeder farm, manufacturing unit भी इनका है जो कि ब्रीडर फार्म को लेके, तो यहाँ पे एग्स वगैरह भी है। उसके साथ में कंपनी का मेनली जो फोकस है इनका वेंकीज एक्सप्रेस भी है। यहाँ पे अगर आप आके देखेंगे यहाँ पे वेंकीज एक्सप्रेस भी है। तो इसके साथ में ये जो प्रोडक्ट है इनका यही प्रोडक्ट है जो कि चिकन नगेट्स हुआ, ये सब जो है नॉन वेज प्रोडक्ट्स है, ठीक है ना। तो यहाँ पे जो हम फास्ट फूड वगैरह यूज़ करते हैं तो ये सब प्रोडक्ट इनका है। तो यहाँ पे अगर हम आके यहाँ पे देखेंगे कंपनी का The company segment is engaged in the production of sales and day old broiler and layer chicks production and specific pathogens free. तो यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे इनका कस्टमर भी कौन है एक बार जरूर देखिए। यहाँ पे कस्टमर ये जो कंपनी है तो कंपनी सप्लाई किसको करता है, यहाँ पे केएफसी को भी सप्लाई करता है, उसके साथ में पिज्जा हट्स को सप्लाई करता है, यहाँ पे टीजीआई फ्राइडे को सप्लाई करता है, बर्गर किंग्स को भी सप्लाई करते हैं, तो यहाँ पे मैकडोनल्ड को भी सप्लाई करते हैं। तो यहाँ पे और इनका B to B and B to C का सेगमेंट में यहाँ पे वॉलमार्ट में भी है, स्टार बाजार में भी है, फ्यूचर रिटेल्स में भी है, सारे जगह में इनका प्रोडक्ट्स देखने को मिलता है। कंपनी एक बहुत बढ़िया सी कंपनी है ये जो सेगमेंट में है। तो यहाँ पे अगर हम बात करेंगे कंपनी का ग्रोथ तो जरूर नजर आएगा आगे आने वाले दिनों में, ग्रोथ में तो कोई ये नहीं, लेकिन ये स्मॉल कैप स्टॉक है। जब स्मॉल कैप में आप इन्वेस्टमेंट करते हैं ये चीज़ भी आपको जरूर नज़र में आना चाहिए। किसी भी स्टॉक में स्मॉल कैप में 50% तक जरूर गिर सकता है, इसमें कोई भी डाउट हमें नहीं है, ठीक है। ये एक स्मॉल कैप स्टॉक है तो यहाँ पे भारी गिरावट जरूर देखने को मिला है, लेकिन आगे आने वाले दिनों में ये स्टॉक में बहुत बढ़िया से तेजी भी जरूर आ सकता है, ठीक है। उसके पीछे का रीजन भी बात करेंगे फ्रेंड्स। अगर इसी हिसाब से देखेंगे, अगर आप मेरे साथ में जुड़ना चाहते हैं, यहाँ पे व्हाट्सअप का नंबर दिया हुआ है, इस नंबर पे आप मेरे साथ में जरूर कांटेक्ट कर सकते हैं, मेरे साथ में पर्सनली जरूर जुड़ सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम बात करेंगे ये स्टॉक में, अगर हम यहाँ पे किसी के पोर्टफोलियो में फ्रेंड्स है स्टॉक को आप होल्ड करना चाहिए, मेरे हिसाब से ये स्टॉक लाइफ टाइम हाई बिल्कुल अचीव कर सकता है, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। क्योंकि कंपनी का अगर आप देखेंगे यहाँ पे रेवेन्यू हमेशा ग्रोइंग होते जा रहा है, सेल्स रेवेन्यू ग्रोइंग होते जा रहा है, तो ये बहुत बढ़िया सा प्रोडक्ट सेगमेंट में है। तो यहाँ पे सेल्स में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अगर सेल्स में प्रॉब्लम होता है कि हाँ चल हम मान सकते हैं कि यार कंपनी में सेल्स तो नहीं है, प्रॉफिट कहाँ से आएगा, सेल्स तो बढ़िया ग्रोइंग होते जा रहा है, तो प्रॉफिट थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन वहाँ पे आगे आने वाले दिनों में ये बहुत बढ़िया से ग्रोथ हो सकता है। और सेकंड पॉइंट है, अगर हम यहाँ पे आके देखते हैं, यहाँ पे रिजर्व में तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, रिजर्व भी बहुत बढ़िया से ग्रोइंग होते जा रहा है, ये भी एक पॉजिटिव फैक्टर है। अगर हम बात करेंगे फिर नेक्स्ट प्रमोटर होल्डिंग में, प्रमोटर होल्डिंग में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, जो कि प्रमोटर के पास में कांस्टेंट होल्डिंग है, 56% का कांस्टेंट होल्डिंग है, ठीक है। ये सारा जो पैरामीटर है ना, तो हमें बहुत अच्छा सा कॉन्फिडेंस देता है कि कंपनी में कोई प्रॉब्लम नहीं है, आगे भी बढ़िया सा ग्रोथ आ सकता है। लेकिन अगर किसी को यहाँ पे अपना पोर्टफोलियो में लेके चलना है तो इस हिसाब से अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे मुझे ऐसा लगता है ये स्टॉक में अगर आपको पोजीशन बनाना है तो अभी भी एक बढ़िया सा मौका है इस स्टॉक में। अभी भी अगर आप पोजीशन बना के चलते हैं, जो पहला टारगेट आपका रहेगा फ्रेंड्स, आप यहाँ तक का पहला टारगेट लेके चलते हैं, चल सकते हैं, जो कि फास्ट रेजिस्टेंस है। फास्ट रेजिस्टेंस तक अगर आप लेके चलते हैं तो यहाँ पे आपको ये क्विक गेन आपको मिल सकता है। यहाँ से लेके यहाँ तक का अगर हम देखेंगे, यहाँ पे 34% का गेन मिल सकता है, ठीक है। लेकिन अगर आप सपोर्ट की बात करेंगे, कंपनी यहाँ पे अगर स्टॉक गिरता है तो यहाँ पे जरूर सपोर्ट ले सकता है, ठीक है। ये जो है ये आपका सपोर्ट रह सकता है।
लेकिन यहाँ पे आपका गेन परसेंटेज बेहतरीन गेन है, थर्टी फाइव परसेंटेज का गेन आपको मिल रहा है। लेकिन अगर रिस्क की बात करेंगे, रिस्क कितना परसेंटेज है वो आपको जरूर कोई भी स्टॉक में पोजीशन बनाएंगे ना उससे पहले आपको जरूर कैलकुलेशन करना पड़ेगा। अगर हम देखते हैं यहाँ पे रिस्क रिवार्ड रेशियो जो है वन इज टू थ्री का रिस्क रिवार्ड रेशियो है, ठीक है। तो यहाँ पे पहला आपको टारगेट लेके चलना है, यहाँ पे टू नाइन थ्री फाइव का टारगेट के लिए पहला लेके चलना है। जो सेकंड आपका टारगेट रहेगा नियरेस्ट हाई है, नियरेस्ट हाई तक अगर आप लेके भी चलते हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। कंपनी बहुत बढ़िया सी कंपनी है, कंपनी में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो नियरेस्ट हाई के बारे में बात करेंगे तो थ्री नाइन फोर फाइव तक अगर लेके चलते हैं, थ्री नाइन फोर फाइव तक यहाँ पे भी आपका टारगेट जरूर अचीव हो सकता है। लेकिन इसके लिए हो सकता है आपको थोड़ा टाइम लगेगा, एक साल भी लग सकता है, लेकिन आपको होल्ड करना पड़ेगा वहाँ तक, ठीक है। थ्री नाइन फोर तक का अगर आप टारगेट लेके चलते हैं यहाँ पे एट्टी परसेंटेज का गेन आपका मिल सकता है। इसके लिए हो सकता है आपको एक साल भी होल्ड करना पड़ जाए, उससे ज़्यादा भी होल्ड करना पड़ जाए, लेकिन मेरे हिसाब से गेन तो बहुत बढ़िया गेन है। एट्टी परसेंट के लिए अगर आपको दो साल भी लग जाए मेरे हिसाब से बहुत अच्छा सा गेन होता है। लेकिन कोई भी स्टॉक में आप पोजीशन बनाएंगे ना उससे पहले आपका खुद का एनालिसिस जरूर कर लीजिए, आपका फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह ले लीजिए, उसी बेसिस पे आपको स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना है। ये एक स्मॉल कैप स्टॉक है, तो इसमें मैंने जो मेनली पैरामीटर जो चेक किया, यहाँ पे आर ओ सी फिफ्टीन एबव होना चाहिए, उसके बाद में एक लोडेड कंपनी होना चाहिए, उसके साथ में एक करेक्शन भी मिलना मिल रहा होना चाहिए, उसके साथ में कंपनी का जो ट्रैक रिकॉर्ड है वो बहुत बढ़िया होना चाहिए। कंपनी का ट्रैक रिकॉर्ड देखिए, यहाँ पे कंपनी का ट्रैक रिकॉर्ड पंद्रह साल का भी ट्रैक रिकॉर्ड है, ठीक है। तो कंपनी में कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो इसी हिसाब से कंपनी को मैंने सिलेक्ट किया है। तो इस हिसाब से आप इस स्टॉक को अपना पोर्टफोलियो में कंसिडर करके चल सकते हैं। अगर किसी के पोर्टफोलियो में है मेरे हिसाब से इसको होल्ड करके चलना चाहिए, आपको लॉस बुक करना नहीं चाहिए, क्योंकि कंपनी बढ़िया बिजनेस में है, बिजनेस मॉडल, बिजनेस मॉडल भी बहुत बढ़िया है। और इस हिसाब से यहाँ पे इनका जो स्टोर जो सारे ओपन हो रहा है, यहाँ पे वेंकीज एक्सप्रेस का जो स्टोर सब ओपन हो रहा है, यहाँ पे भी बिजनेस बहुत बढ़िया से ग्रोइंग होते जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं, ग्रोइंग वाला बिजनेस है, आगे चलने वाला बिजनेस है। तो यहाँ पे शॉर्ट टर्म में कुछ भी स्टॉक प्राइस यहाँ पे शॉर्ट टर्म में कुछ रिएक्ट कर सकता है, लेकिन लॉन्ग टर्म में आपको बढ़िया सा गेन देखने को मिल सकता है, ठीक है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया फ्रेंड्स, वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर लीजिए। अगर चैनल पे नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नया एक वीडियो में।